नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. V Kumar Mishra और एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज जैसा कि थंबनेल समझ गए, आज हम बात करने वाले हैं कि पेट निकलने की जो समस्या है, कुछ ऐसे आहार और तरीके जिसको खाने से आपका पेट कभी नहीं निकलेगा। बिल्कुल मैं गारंटी देता हूँ आपको। अब आप बोलेगे doctor साहब गारंटी दे रहे हो, ज़रा अपना पेट दिखाना। देखो मेरा पेट गाइस, देख लिया तुमने? ऐसे तो मैं रेगुलर जिमर हूँ तो मेरा पेट देख ही लो, तुम कहोगे तो कभी दिखाई दूंगा। देख लिया तुमने? हाँ, अब दोबारा मत पूछना कि गारंटी भैया खुद का तो है। देखो मेरे जीवन का असूल है कि पहले खुद पे ध्यान दो, फिर दूसरे को ज्ञान दो, ठीक। फिलहाल लाइट कट गई है, गर्मी लग रही है। तो आज हम बात करने वाले हैं खाने कुछ तरीके जिससे आपका पेट कभी भी बाहर नहीं निकलेगा। पहला जो है प्रोटीन युक्त भोजन करना है आपको। प्रोटीन युक्त भोजन कौन से हैं? मछली, टोफू, नट्स, ठीक, सोयाबीन, ये सब क्या है? प्रोटीन युक्त भोजन है। अब प्रोटीन युक्त भोजन मैं वीडियो बना चुका हूँ, उसको देख लेना कौन कौन है। इससे क्या होता है, आपको मेटाबॉलिज्म जो है वो बिल्कुल सही रहता है। जब मेटाबॉलिज्म आपका सही रहेगा तो बैड फैट को इंक्रीज नहीं करेगा, जो बॉडी में डाइल्यूट नहीं हो पाएगा, तो इससे आपका बचा रहेगा पेट निकलने से। नेक्स्ट में बात करें तो फाइबर युक्त वैसे फूड का सेवन करते हैं जिसमें फाइबर की मात्रा ज़्यादा हो। अब फाइबर में जैसे फल हो गया, सब्जियां हो गई, ठीक है, साबुत अनाज हो गए, ये सब क्या होते हैं? फाइबर युक्त होते हैं, ठीक। नेक्स्ट इसमें हम बात करेंगे तो गुड फैट। देखो फैट तो बॉडी में इंपॉर्टेंट, बट गुड फैट होना। गुड फैट किसमें होता है? नट्स, जैसे मेवा, काजू, किशमिश जैसे होता है उसमें गुड फैट होते हैं। बीज, जैसे बीज में आपका आ जाता है, जैसे चिया सीड हो गया, अलसी हो गई, इसमें क्या होता है? गुड फैट होता है। एवोकाडो, इसमें भी जो है गुड फैट। जैतून का तेल का सेवन बहुत थोड़ा महंगा है, मैं ये तो नहीं कहता हूँ हर कोई प्रोवाइड करेगा, लेकिन हाँ जो है सो मैं बता दे रहा हूँ, ठीक। नेक्स्ट इसमें हम बात करें तो कम कार्बोहाइड्रेट। देखो कार्बोहाइड्रेट बॉडी में जाके ना बहुत ज़्यादा फैट को इंक्रीज कर देता है, जैसे वाइट ब्रेड हो गया, पास्ता हो गया, ठीक है, मिठाई वगैरह तो खैर शुगर जिसमें है तो उसमें तो बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट है, तो ये आपके सीधे ही फैट को बढ़ाती है, ठीक। अब इसमें हम बात करेंगे इसके इनके जगह पे लेना क्या है, ब्राउन राइस ले लीजिए इनके जगह पे, ठीक। मल्टीग्रेन जो रोटियां होती है उसको आप खा सकते हैं। नेक्स्ट इसमें हम बात करेंगे आपको करना क्या है कि छोटी छोटी मात्रा में खाना। जैसे दिन कई लोग क्या होते हैं दिन में दो बार खाते हैं, ज़्यादा पूरा भर के खा लेंगे सुबह और शाम, ठीक, या तीन बार खा लें। लेकिन आपको क्या करना है ना, खाने, मैं भी यही करता हूँ, कम से कम पाँच से छः बार आपको खाना है दिन भर में, और थोड़ा खाना है। दो रोटी है तो एक रोटी खा लो, फिर दो तीन घंटे बाद खा लो। इससे क्या होगा ना, आपका मेटाबॉलिज्म जो है ना प्रॉपर जो है काम करते रहेगा अच्छे से बार बार।
और एक बार एक्चुअली इसका साइंस क्या है ना, देखो आप पेट भर के खाओगे तो पेट का साइज ऐसे एक बार निकल जाता है तो आंत भी मोटी हो जाती है। तो जब आंत आपकी ऐसे मोटी हो जाएगी तो मोटी होने के बाद होगा क्या कि जब तक पूरा अनाज इसमें पेट में भरेगा नहीं, आंत भी और पेट भी दोनों कह लो, तो जब पेट में जब पूरा अनाज भरेगा नहीं तो आपको फील होगा क्या आ, कि भूख लगी हुई है, तो और आप खाओगे और ज़्यादा खाओगे, जब ज़्यादा खाओगे तो और ये बड़ा होगा और आपको फील होगा। जब आप थोड़ा थोड़ा खाते हो तो पेट का साइज इसे इंक्रीज नहीं होता है, इतना ही जैसे लेयर बना हुआ है, फिर जैसे पच जाएगा फिर थोड़ा सा खाओगे फिर पच जाएगा, ज़्यादा खाओगे तो बढ़ते चला जाता है और जब तक वो अपने जगह पे चिपकता नहीं तब तक आपको भूख फील नहीं होता है। ये बहुत बड़ी बात है कि थोड़ी थोड़ी मात्रा में बार बार खाना। नेक्स्ट इसमें हम बात करें तो धीरे धीरे और ध्यान से खाएं। देखो बहुत से कोई आज के टाइम क्या खा रहा है ना, मोबाइल ले लिया खाते जा रहे हैं, इससे क्या होगा ना आपका ध्यान कहीं और रहता है और चबा के भी लोग नहीं खा पाते हैं, कपक से मार लेंगे। तो ये क्या है ना कि इससे आपका ध्यान कहीं और रहता है और खा जितना खाना है उससे ज़्यादा आप खा जाते हो। तो खाते समय सिर्फ खाने पे ही प्रॉपर ध्यान दीजिए और चबा के खाएं और अच्छे से खाएं। नेक्स्ट इसमें हम बात करें तो रात में गाइस देखो रात में कभी भी आपको तला भुना हैवी चीज़ नहीं खानी है, ठीक, याद रखना। इससे ना पाचन बहुत ज़्यादा कठिनाई, एसिडिटी, चर्बी बढ़ सकती है, डाइजेशन, क्योंकि रात में होता क्या है ना डाइजेशन स्लो हो जाती है और आपका दिमाग में जो दिन भर आपने ये किया वो दिमाग रिपेयर करता है बॉडी शरीर को। जब बॉडी रिपेयर करती है शरीर को तो उसमें आपका दिमाग में ज़्यादा ऊर्जा को खपत होती है, ना कि वो डाइजेशन पे ध्यान देता है। तो इसलिए रात में आपको, लेकिन आजकल लोग उल्टा ही करते हैं, दबा के लोग खाते हैं रात में भी, ये चीज़ें कभी मत करिए आप, ठीक। नेक्स्ट इसमें हम बात करें तो तला भुना, देखो कोई भी फिजिकल चीज़ अगर आप मुंह में डाल रहे हो, पेट में जा रहा है तो वो फैलेगा ही, इतना आप जान जाओ। तला भुना, फैटी चीज़ें जितने भी स्नैक्स पैकेज स्नैक्स, आज को लोग क्या आते हैं मूवी लेके बैठ गए या कोई भी टीवी या नेटफ्लिक्स नेटफ्लिक्स पे बैठ गए, चिप्स चबाए जा रहे हैं चबाए जा रहे हैं, वो इस तरह से उसको बनाया गया है टेस्ट उसका कि आपका मन नहीं भरेगा लेकिन आपका पेट फूलते चला जाएगा। तो इन चीज़ों से बने, चीनी वाली चीज़ों से दूर रहें, ठीक, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम बात करें तो रात में खाने के तुरंत बाद न सोएं। कई लोग ऐसे देखते हैं खाने के बाद उनको तुरंत नींद आने लगता है, ऐसे लगता ही है, देखो मुझे भी लगता है, ऐसा नहीं कहूँ कि मुझे नहीं लगता है, लेकिन मैं उसको अवॉइड करता हूँ, थोड़ा सा एक घंटे बाद टहलता हूँ या फिर कुछ और जो है ध्यान भटकाता हूँ ताकि वो उसको पूरा प्रॉपर एसिड जो आपके पेट में निकल रहा है वो अच्छे से निकल जाए और डाइजेशन थोड़ा सा संतुलित हो जाए, तब जाके सोइए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, रात में तुरंत खाने के बाद नहीं सोना। नियमित व्यायाम करें, देखो एक्सरसाइज जैसे मैं करता हूँ, आपको भी एक्सरसाइज करना ज़रूरी है। आप सिर्फ खाओगे और सोचोगे कि बिल्कुल एकदम फिट रहूँ तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, आपको एक्सरसाइज करना ही पड़ेगा। हफ्ते में कम से कम तो आपको चार घंटे एक्सरसाइज करना है, ना कुछ तो आधे घंटे रोज़ तो आपको एक्सरसाइज करना ही है। कुछ नहीं तो वॉक कर लो, कार्डियो कर लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट। मैं तो वैसे बहुत कुछ करता हूँ, तो इस पर भी वीडियो बनाऊंगा कभी कि क्या करता हूँ क्या नहीं उस।
अगर आप इन सब आदतों को जो मैंने बताया आपको ना, अगर ये आप अपना लोगे ना, तो एक तो आपका वज़न तो कम होगा ही अगर आपका ज़्यादा वज़न है, और प्लस जो आपका पेट निकलने की जो समस्या है ना वो कभी होगी ही नहीं। तो ये बस नॉर्मल सी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, कुछ आदतें आपको सही कर लेनी है, ज़्यादा कुछ इसमें साइंस नहीं है। बाकी आपका बहुत ज़्यादा obesity वगैरह पेट उट निकल गया है तो एक Medicine आती है, मैं बता देता हूँ महिलाओं के लिए जो है वो कलकेरिया कार्ब 200 में दो दो बूंद जुबान पे ऐसे लेना है। बाकी ये जो चीज़ें मैं बताया उसको फॉलो तो करना ही करना है, ठीक। ये चीज़ें आपको लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा टाइम लेगी, तुरंत कोई चीज़ ठीक नहीं होता है। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए be healthy and be happy. Thank you so much for watching videos, bye bye.